लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन के आइकॉन को ज़रूर दबा दें।
हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए गरम गरम bhaji vade हों और साथ में गरम गरम चाय हो तो मज़ा ही कुछ और होता है। ब्रेकफास्ट सीरीज़ के छठवें एपिसोड में मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ bhaji vade ki recipe. बहुत ही आसान है इसे बनाना, बहुत ही सरल तरीके से मैं आपको बताऊंगा बनाना। तो चलिए शुरू करते हैं हम इसे बनाना। यहाँ पे 200 ग्राम मैंने बेसन लिया है, इसमें डाल दी है कटी हुई हरी मिर्च और ये देगी मिर्च डाली है तीखेपन के लिए, और स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल दिया है। और ये जाएगा इसमें ginger garlic paste. Ginger garlic के पेस्ट जो था वो थोड़ा सा पतला था तो यहाँ मैंने दो चम्मच डाली है। अगर आप गाढ़ा पेस्ट ले रहे हैं तो एक चम्मच डालें। और ये लाल भाजी है, आप इसकी जगह कोई भी भाजी यूज़ कर सकते हैं और उसके bhaji vade बना सकते हैं। मेरे पास ये लाल भाजी अवेलेबल थी तो मैं ये लाल भाजी के बना रहा हूँ, इसके बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब हमें यहाँ पे एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि पानी ऐड नहीं करना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब बचा हुआ बेसन भी मैं इसमें ऐड कर दूंगा। तो ये 50 ग्राम बेसन मैंने और ऐड कर दिया है क्योंकि एक बार में हम मिलाते तो ये अच्छे से मिलता नहीं, इसलिए मैं इसे दो भाग में मिला रहा हूँ। और यहाँ पे बची हुई भाजी भी मैंने ऐड कर दी है। भाजी मैंने हाफ़ के जी यूज़ करी थी, जिसको बारीक चॉप कर लिया था, और ये स्वाद अनुसार इसमें नमक थोड़ा सा और ऐड कर लिया है। अब यहाँ हम इसे वापस से अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम हल्का हल्का पानी का किंचा मारेंगे। याद रखें पानी नहीं डालना है हमें, पानी डालेंगे तो ये गीला हो जाएगा, क्योंकि जब हम इसमें बाद में प्याज ऐड करेंगे तो वो भी पानी छोड़ेगी। और अब हम यहाँ पे ये इसमें प्याज ऐड कर रहे हैं। प्याज हमने शुरू में इसलिए ऐड नहीं करी क्योंकि ये पानी छोड़ देती और ये गीला हो जाता। अब हम यहाँ पे इसमें प्याज ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। याद रखें पानी हमें नहीं डालना है, गाढ़ा पेस्ट जैसा हमें बनाना है इसका। ये जो आटा जो आटा या आप जो भी कह सकते हैं इसे, ये हमें जो लगाना है ये थोड़ा थिक लगाना है। और अब हम इसे गोल गोल पेड़े बना लेंगे। तो यहाँ पे गोल गोल पेड़े मैं बना लेता हूँ क्योंकि इसे हमें दो बार फ्राई करना है। तो ये गोले हम पूरे इसी तरह हाथ से बना लेंगे रोल करते हुए। तो राउंड शेप में आप बना लें और सारे पेड़े तैयार कर लें। तो यहाँ पे देखिए सारे पेड़े तैयार हो चुके हैं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। तेल को आप अच्छे से गर्म कर लें, अगर तेल गर्म नहीं हुआ तो ये तेल पी जाएगा। अब हम यहाँ झारे की सहायता से मैं इसमें ऐड कर रहा हूँ, ये मेरी ट्रिक है, इससे बहुत ही सेफली मैं इसको इसमें ऐड कर देता हूँ और जलने का भी ख़तरा नहीं रहता है। तो यहाँ पे बिल्कुल गर्म तेल में मैं इसे डाल दिया है और अब हम इसे दो से तीन मिनट फ्राई करेंगे। इससे क्या होगा कि ये ऊपर ऊपर अच्छे से सिक जाएगा और ये कुरकुरा बनेगा।
तो यहाँ हमें दो से तीन मिनट इसे तेज़ हीट में तेल गरम रहे तब हमें इसे ऐड करना है और तलना है, फ्राई करना है। अब ये देखिए दो से तीन मिनट बाद इसका कलर चेंज होने लगा है और ये देखिए ये ऊपर से क्रिस्पी हो गया है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पेपर में इसे निकाल लिया है, जिससे इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल रहेगा वो निकल जाएगा। तो सारे मैं इसी तरह प्लेट में निकाल ले रहा हूँ और अब हम इसे दोबारा से फ्राई करेंगे। तो ये यहाँ पे यहाँ मैंने सारे निकाल लिए हैं, देख सकते हैं आप कितने क्रिस्पी हो गए हैं ये ऊपर से। अब हम एक प्लेट या कटोरी की सहायता से इसे प्रेस करेंगे। तो हमें इसे इस तरह से प्रेस कर लेना है। सारे हम इसी तरह प्रेस करके इसको शेप में ले आएंगे bhaji vade वाले। तो यहाँ पे हम इसे हल्के हाथों से प्रेस करेंगे और हल्का सा ये साइड से कहीं से क्रैक भी हो तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, उतना चलता है। तो यहाँ पे हम इसे अच्छे से प्रेस कर लेंगे और सारे हम इसी तरह प्रेस कर लेंगे। अब ऑयल को हम मीडियम हीट में गरम रखेंगे और उसमें इसको ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे तेल में हमने इसे वापस डाल दिया है। अब इससे क्या होगा कि हमारे जो bhaji vade हैं वो अंदर तक सिक जाएंगे और ऊपर से तो हमने उसको क्रिस्पी कर लिया था, लेकिन अंदर से उसमें कच्चापन था। अब ये दोबारा फ्राई करने में इसका कच्चापन बिल्कुल से चला जाएगा और ये अंदर तक सिक जाएंगे और खाने में बहुत ही मस्त लगते हैं। इसे चाय के साथ खाइए, चटनी के साथ चाय खाइए, दही के साथ खाइए, जिसके साथ भी आप खाएंगे इसे ये बहुत ही यमी लगेगा। तो ये देख सकते हैं आप कि ये बिल्कुल कलर चेंज हो चुका है, क्रिस्पी दिख रहे हैं। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। यहाँ हमारे bhaji vade बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। अब आप इसे चटनी के साथ, सॉस के साथ, जिसके साथ भी सर्व करना चाहें, चाय के साथ सर्व करिए और संडे का मज़ा लीजिए। देख सकते हैं आप कितने यमी दिख रहे हैं, कितने टेस्टी लग रहे हैं ये। और इसे हरी मिर्च, चटनी, दही के साथ सर्व करिए, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो कैसी लगी आपको रेसिपी? वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट्स करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट रेसिपी में। जय हिंद।